So hello my dear student, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत बढ़िया होंगे भाई। तो पिछली दो क्लासेस में हमने प्रश्नावली 1.1 को कवर किया। Class 11th mathematics chapter first set को हमने बहुत ही बारीकी से समझा। बहुत छोटी छोटी चीजें मैंने आपको समझाई थी, बहुत छोटी छोटी चीजें जो कि आपके लिए समझना बेहद जरूरी थी। पिछली दोनों क्लासेस में मैंने आपको समझा दी। प्रश्नावली 1.1 हमने कवर की। आज की इस प्रश्नावली में, सॉरी आज की इस क्लास में हम प्रश्नावली 1.2 करने वाले हैं। तो क्या आप सभी तैयार हैं? वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, पूरी प्रश्नावली एक ही वीडियो में आपकी कंप्लीट हो जाएगी। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। अपना फीडबैक कमेंट में जरूर दीजिए, ठीक है। चलिए तो देखते हैं हम प्रश्नावली 1.1 सॉरी 1.2 का फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन-कौन से रिक्त समुच्चय के उदाहरण हैं। चलिए प्रश्नावली हम करेंगे, इससे पहले कुछ बेसिक सी चीजें मैं आपको बता देता हूं। थोड़ा सा हम बैक जाएंगे और यहाँ पर देखिए कुछ बेसिक चीजें आपको पढ़नी है। हालांकि इनमें से एक चीज हम पहले पढ़ चुके हैं, दो नई चीजें और आपको सीखनी है, जिनमें से आपका नंबर वन पर है रिक्त समुच्चय। ये रिक्त समुच्चय क्या होता है इसको हम बहुत डिटेल में जानने वाले हैं, सिर्फ एक या दो मिनट लगेंगे। दूसरा है परिमित अपरिमित समुच्चय, इसको हम सीख चुके हैं पिछली क्लासेस में, तो इसको अभी नहीं सीखना है। समान समुच्चय, समान समुच्चय क्या होता है इसको भी हमें सीखना है। तो सबसे पहले बात करते हैं भाई रिक्त समुच्चय की। रिक्त मतलब होता है खाली, रिक्त मतलब खाली, मतलब एक ऐसा गिलास जो सिर्फ आपके पास है लेकिन उसमें ना तो दूध है ना ही पानी है, उसमें कुछ भी नहीं है, केवल खाली है, वो आपका रिक्त गिलास कहलाएगा। ऐसे ही एक ऐसा समुच्चय जिसमें कोई भी अवयव नहीं है, एक भी अवयव नहीं है, वो आपका रिक्त समुच्चय कहलाएगा। रिक्त समुच्चय को हम डिनोट करते हैं फाई से, या फिर हम कह सकते हैं रिक्त समुच्चय को हम ब्लैंक करली ब्रैकेट से डिनोट करते हैं, यानी खाली कोष्टक से दर्शाएंगे रिक्त स्थान, सॉरी रिक्त समुच्चय को, और या फिर हम इसको फाई से दर्शाएंगे। ये जो साइन है ये फाई का साइन है बच्चों, ध्यान दीजिए। तो रिक्त समुच्चय यानी ऐसा समुच्चय जिसमें कोई भी अवयव ना हो। उदाहरण के लिए अगर मैं आपसे कहूं कि भाई आ, एक हमने सेट बिल्डर फॉर्म में लिख लिया ए बराबर x सच that x अंग्रेजी वर्णमाला का एक स्वर है। चलो मैं लिख ही देता हूं, अंग्रेजी वर्णमाला का एक स्वर है जो यू के बाद आता है।
ध्यान से समझिए इस बात को, बहुत अच्छी बात मैंने यहाँ पे लिखी है। हमने आपसे कहा कि एक्स क्या है, एक अंग्रेजी वर्णमाला का स्वर है, लेकिन कंडीशन क्या रख दी, जो यू के बाद आता है। अब मुझे ये बताइए यू के बाद क्या आता है, वी आता है, डब्ल्यू आता है, एक्स आता है, वाई आता है, जेड आता है। वी के बाद अंग्रेजी वर्णमाला में कोई भी स्वर नहीं आता है, यानी ये जो रिक्त समुच्चय है ये आपका रिक्त है। तो ए बराबर आप क्या लिखेंगे, फाई, या फिर आप ए बराबर लिखेंगे खाली ब्रैकेट। तो रिक्त समुच्चय खाली घर जिसमें एक भी सदस्य नहीं है, ठीक है। चलिए रिक्त समुच्चय हमने समझ लिया। समान समुच्चय देखते हैं, ये भी बहुत आसान चीज है। समान समुच्चय समझने के लिए आपको दो सेट की आवश्यकता होगी, आपके पास दो सेट होने चाहिए तभी हम बता पाएंगे एक दूसरे के समान है या फिर नहीं। फॉर एग्जाम्पल हमने एक समुच्चय ले लिया ए और इसमें हमने लिख लिया भाई वन टू थ्री फोर, चार हमने अवयव इसमें ले लिए। एक दूसरा समुच्चय बी ले लिया और बी में हमने लिख लिया टू थ्री फोर वन। देखो भाई समुच्चय में अवयवों का क्रम महत्वपूर्ण नहीं रहता, यहाँ क्रम महत्वपूर्ण नहीं रहता। जैसे कि यहाँ दिखा है, लिखा है वन टू थ्री फोर और बी में लिखा है टू थ्री फोर वन, लेकिन बी में जो अवयव है वही सारे के सारे अवयव ए में भी हैं। अब अंतर सिर्फ इतना सा है कि भाई इसमें टू पहले आ गया, थ्री बाद में, फिर फोर बाद में, वन सबसे लास्ट में आया। तो क्रम बिल्कुल भी महत्वपूर्ण नहीं रहता। ये कोई जरूरी नहीं कि भाई किस रूम में कौन सा सदस्य घर का रह रहा है। बस फॉर एग्जाम्पल आपके पास दो मकान है भाई और इन दोनों में पांच पांच सदस्य रह रहे हैं। इस मकान में भी यही पांच सदस्य रह रहे हैं और यही पांच सदस्य कभी-कभी इस मकान में भी रहते हैं, ठीक है। तो सदस्य तो वही हुए ना, सदस्य वही हुए, अवयव वही हुए। तो ऐसे दो समुच्चय जिनमें अवयवों की संख्या समान है, या फिर हम कहें कि ये समुच्चय ए के अवयव यदि समुच्चय बी में भी विद्यमान हो तो वो दोनों समुच्चय समान समुच्चय कहलाते हैं। खैर बहुत अच्छा उदाहरण मैं आपको दूं, एक घर ये हो गया, दूसरा घर ये हो गया कि भाई इस घर में पांच व्यक्ति रह रहे हैं, तो घर एक के पांच व्यक्ति यदि घर दो में भी रहते हैं, घर दो में भी यही पांच व्यक्ति रहते हैं, तो ये दोनों घर समान हो गए। कैसे हो गए? समान। तो I think ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। चलिए अब हम सीधे सीधे चलते हैं प्रश्नावली पर। बहुत छोटे छोटे नन्हे मुन्ने से क्वेश्चन है, बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन है, बहुत जल्दी से हम इनको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है भाई। चलिए तो प्रश्नावली टू सॉरी वन पॉइंट टू आपके सामने है और बहुत अच्छी प्रश्नावली है। चलिए फटाफट से करते हैं इसको सॉल्व। ज्यादा टाइम मेरे हिसाब से इस प्रश्नावली में बिल्कुल भी नहीं लगेगा, ठीक है। चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन-कौन से रिक्त समुच्चय के उदाहरण हैं, सिर्फ हाँ और ना में आपको जवाब देना है। तो फर्स्ट वाला देखिए, दो से भाज्य विषम प्राकृत संख्याओं का समुच्चय। अब जरा मेरी बात को सुनिए, विषम प्राकृत संख्याओं का बच्चों जो सम, समुच्चय होता है वो होता है आपका one three five seven nine dot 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 इस प्रकार से।
अब इनमें से कोई सी भी ऐसी संख्या नहीं है जो दो से विभाज्य हो। तो ये जो समुच्चय है वो क्या हो गया बच्चों, रिक्त समुच्चय हो गया। क्या हुआ, रिक्त समुच्चय। तो फर्स्ट वाला आपका हो जाएगा भाई रिक्त समुच्चय। क्लियर हुआ? ठीक है। इसी प्रकार दूसरे में आपसे पूछ रहा है कि सम अभाज्य संख्याओं का समुच्चय। अब देखना बेटा, सम अभाज्य संख्याओं का समुच्चय, सम अभाज्य संख्या केवल एक ही होती है जिसका नाम है दो। एकमात्र समअभाज्य संख्या दो है। तो हालांकि ये खाली समुच्चय नहीं है क्योंकि इसमें एक तो आ रहा है ना बेटा, एक अवयव तो है, मतलब ये खाली नहीं है। अगर एक घर में एक अकेला व्यक्ति रह रहा है तो भी हम उसको खाली नहीं कहेंगे क्योंकि कम से कम एक तो रह रहा है। तो दूसरा जो है आपका रिक्त समुच्चय नहीं है, दूसरा रिक्त समुच्चय नहीं है। ठीक है भाई। तीसरा देख लो, सम अभाज्य संख्याओं का समुच्चय, सॉरी ये हो गया। तीसरा, x सच that x एक प्राकृत संख्या है जो पांच से छोटी है, साथ ही साथ सात से बड़ी है। क्या मजाक कर रहा है क्वेश्चन भी। अब देखो भाई, प्राकृत संख्या हमने पढ़ी है कि one two three four five six seven eight nine, इस प्रकार से ये अनंत तक होती हैं। अब ये जो महाशय है प्रश्न, ये आपसे ये बोल रहा है कि भाई x जो है, x एक प्राकृत संख्या है और ऐसी प्राकृत संख्या है कि जो पांच से तो भाई छोटी है और सात से बड़ी है। तो क्या ऐसा पॉसिबल है भाई कि पांच से छोटी हो और सात से बड़ी हो? तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है भाई कि जो पांच के इधर हो और सात के इधर हो, ऐसा हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। तो ये आपका बच्चों रिक्त समुच्चय हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रिक्त समुच्चय। ठीक है, फोर्थ वाला फटाफट से देखिए, y सच that y किन्हीं दो समांतर रेखाओं का उभयनिष्ठ बिंदु। अब देखो भाई, दो समांतर रेखाएं, समांतर रेखाएं ऐसी दो रेखाएं होती हैं जो एक दूसरे से कभी भी मिलती नहीं है। अब जो दो रेखाएं कभी एक दूसरे से मिली ही नहीं तो उनमें क्या उभयनिष्ठ बिंदु होगा, जो एक दूसरे को जानती नहीं है ना। तो समांतर रेखाओं का जो है कोई भी उभयनिष्ठ बिंदु नहीं होता, इसलिए यह एक रिक्त समुच्चय हो जाएगा। ठीक है, इसी के साथ पहला क्वेश्चन समाप्त यहाँ पर होता है। सेकंड क्वेश्चन आप सभी के सामने लेके आते हैं, फटाफट से देखिए भाई। निम्नलिखित समुच्चयों में से कौन परिमित है, कौन अपरिमित है? ये भी बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। देखो, परिमित मतलब जिसमें संख्याओं की अवयवों की संख्या निश्चित हो, सीमित हो। जैसे पहला देखो, वर्ष के महीनों का समुच्चय, तो भाई ये तो परिमित है। फर्स्ट वाला क्या है? परिमित, क्योंकि हमें पता है वर्ष में बारह महीने होते हैं, तो बारह एक सीमित संख्या है, निश्चित संख्या है। दूसरा देखो भाई, दूसरे में आपसे बोल दिया कि भाई वन टू थ्री, और कमाल की बात ये रही कि थ्री के बाद ये डॉट डॉट लगा दिए, तीन डॉट आ गए, मतलब ये सीरीज इसी क्रम में आगे बढ़ती रहेगी बच्चों, इसी क्रम में आगे बढ़ती रहेगी। ठीक है, फ़िल्टर पता नहीं कहाँ गया आज, चलो कोई बात नहीं, ये रहा, लगा लूँ मैं इसको बेटा, नहीं तो आवाज़ डिस्टर्ब होगी। चलो ठीक है। तो मैं कहाँ था? मैं था one two three dot dot पर। तो ये अपरिमित श्रेणी है। कैसी है? अपरिमित श्रेणी, या फिर हम इसको बोलेंगे अपरिमित समुच्चय। ये आपका अपरिमित हो जाएगा क्योंकि इसमें जो संख्याएँ हैं वो अनिश्चित हैं, असीमित हैं। थर्ड वाला आप देखेंगे सौ से बड़े धन पूर्णांकों का समुच्चय। भाई सौ से बड़े धन पूर्णांक क्या होंगे? 101 भी होगा, 102 भी होगा, 103 भी होगा, इसी प्रकार से ये अनंत तक जाएगा। तो ये भी आपकी अपरिमित समुच्चय हो जाएगा बेटा। थर्ड वाला भी क्या हो जाएगा? अपरिमित समुच्चय हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। क्लियर हुआ भाई? चलिए, ये बिल्कुल एक एक लाइन के आंसर है, तो इनमें ज्यादा टाइम वेस्ट हमें नहीं करना। निन्यानवे से छोटे अभाज्य पूर्णांकों का समुच्चय। भाई निन्यानवे से छोटे यानी अभाज्य पूर्णांक, अभाज्य संख्या जो शुरू होती है वो दो से स्टार्ट होती हैं, ठीक है, और निन्यानवे से छोटे बोल रहा है मतलब ये कहीं ना कहीं लिमिटेड है, सीमित है, तो ये बच्चों आपका परिमित हो जाएगा, क्योंकि दो से निन्यानवे के बीच अभाज्य संख्याएँ हम बता सकते हैं कि भाई दस है कि पांच है कि बीस है, ठीक है, तो ये आपका परिमित हो जाएगा। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने आ रहा है भाई, फटाफट से देखिए, निम्नलिखित समुच्चयों में से प्रत्येक के लिए बताइए कि कौन परिमित है कौन अपरिमित है। इनमें से भी हमें यही बताना है कि कौन परिमित है और कौन अपरिमित है। फर्स्ट वाला देखिए, बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है, एक्स अक्ष के समांतर रेखाओं का समुच्चय। भाई ये हमारा होता है वाई अक्ष और ये होता है एक्स अक्ष। एक्स अक्ष के समांतर रेखाएं भाई इधर हो सकती हैं, इधर हो सकती हैं, इधर हो सकती हैं, नीचे भी हो सकती हैं, अनंत समांतर रेखाएं हो सकती हैं, इसलिए ये समुच्चय अपरिमित होगा। हम ये नहीं कह सकते कि एक्स अक्ष के समांतर केवल एक ही या दो या पांच दस कुछ लिमिटेड रेखाएं समांतर होंगी, बल्कि अनलिमिटेड होंगी। तो फर्स्ट वाला तो भाई आपका अपरिमित समुच्चय हो जाएगा बेटा, क्या हो जाएगा? अपरिमित। सेकंड देखिए, अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर जानते हैं 26 लेटर होते हैं, तो ये आपका परिमित हो जाएगा, पूछने वाली बात है ही नहीं इसमें तो बिल्कुल भी, ठीक है। चलिए थर्ड वाला आपसे बोल रहा है कि उन संख्याओं का समुच्चय जो पांच के गुणज है, भाई साहब ये अपरिमित है क्योंकि पांच के अनंत गुणज है, पांच का गुणज दस भी है, पंद्रह, बीस, तीस, अब पांच का पहाड़ा पचास तक पड़ा है, पचास में पांच जोड़ेंगे पचपन आएगा, साठ आएगा, पैंसठ आएगा, सत्तर आएगा, ऐसी अनंत तक ये चले जाते हैं बच्चों, ठीक है। तो ये जो है आपका अपरिमित समुच्चय हो जाएगा, क्या हो जाएगा भाई? अपरिमित। एंड फोर्थ वाला, पृथ्वी पर रहने वाले जानवरों का समुच्चय। ये क्वेश्चन कंफ्यूज कर देता है बच्चों को, लेकिन थोड़ा सा दिमाग लगाइए भाई। ये पृथ्वी है हमारी और यहाँ पर जो है जानवर रह रहे हैं। अब उन जानवरों में अपनी गिनती मत करना, मैं सिर्फ जानवर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। इस पृथ्वी पर जानवर रह रहे हैं, हालांकि हमें नहीं पता कि कितने जानवर हैं, लेकिन कुछ ना कुछ उनकी निश्चित तो संख्या होगी भाई कि लाख हैं, दस लाख हैं, दस करोड़ हैं, बीस करोड़ हैं, अनलिमिटेड नहीं हो सकती भाई कि हम उनको काउंट नहीं कर सकते, तो ये काउंटेबल है, तो ये आपका बेटा परिमित हो जाएगा।
कुछ ना कुछ एक सीमित संख्या में इसका आंसर आएगा कि भाई 10 करोड़ है, 20 करोड़ है, 50 करोड़ है, ठीक है। तो ये हो गया आपका परिमित समुच्चय। अब मूल बिंदु से होकर जाने वाले वृत्तों का समुच्चय। भाई साहब मूल बिंदु क्या होता है? ये हमारा मूल बिंदु होता है एक्स अक्ष और वाई अक्ष का कटान बिंदु। एक हमने यहाँ से त्रिज्या ली और मूल बिंदु से निकाल दिया भाई, एक यहाँ से ली और मूल बिंदु से निकाल दिया भाई, ऐसे करके अनंत वृत्त आप खींच सकते हैं। तो ये आपका समुच्चय बनेगा अपरिमित। ध्यान दीजिएगा क्या बनेगा बच्चों, अपरिमित। क्वेश्चन नंबर थर्ड फिनिश होता है। क्वेश्चन नंबर फोर की ओर हम मूव करते हैं। देखिए आपसे बोल रहा है कि बताइए निम्नलिखित में बताइए कि ए बराबर बी है या फिर नहीं। फर्स्ट वाला देखें बेटा, फर्स्ट वाला देखिएगा, ए में दिया है A B C D, B में दिया है डी सी बी ए। अभी मैंने आपको बताया था कि क्रम महत्वपूर्ण नहीं है, ए में जो अवयव हैं वही अवयव अगर बी में भी हैं। देखो बी में ए है, बी है, सी है और डी है, यहाँ पर भी ए बी सी डी, जो चार यहाँ हैं वही चार यहाँ है, बस इनका क्रम अदल बदल हो गया तो उससे कोई फर्क पड़ता नहीं है। इसलिए आपका फर्स्ट में जो है ए बराबर हो जाएगा बेटा बी। सेकंड देख लो फटाफट से, सेकंड में देखो चार आठ बारह सोलह दिया है, चार आठ सोलह अठारह दिया है, तो भाई दूसरा जो है ये बराबर नहीं है क्योंकि ए में जो है वो पूरे के पूरे बी में नहीं है, तीन बी में है लेकिन पूरे नहीं है। यहाँ पर कितना दिया है बारह और यहाँ पर कितना दिया है अठारह, मैच नहीं हो रहा, बराबर नहीं है। थर्ड वाला देखो भाई, ए बराबर two four six eight ten, हाँ जी ये ठीक है। और x सच that x सम धन पूर्णांक है, कैसा है, सम है और धन पूर्णांक है, साथ ही साथ x जो है दस के बराबर और दस से छोटा है, तो भाई बिल्कुल सही है। दो चार छह आठ दस, यही तो समधन पूर्णांक है जो दस और दस के बराबर है। तो तीसरे में तो आपका जो a है वो b के बराबर हो जाएगा भाई, ठीक है। X सच that x संख्या दस का एक गुणज है और b बराबर दिया है दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस। देखो भाई दस का गुणज यानी दस दूनी बीस तीस चालीस पचास होते हैं, लेकिन यहाँ पर पंद्रह भी आ गया पच्चीस भी आ गया, इसलिए ये आपका बराबर नहीं है, A is not equal to B. Question number four बड़े आराम से सॉल्व हो गया, बहुत इजी था। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए भाई आपसे क्या पूछ रहा है, क्या निम्नलिखित युग्म समुच्चय युग्म समान है, कारण सहित उत्तर दीजिए। तो फर्स्ट वाला देखें बेटा, फर्स्ट वाला आपसे पूछ रहा है कि ए बराबर दिया है दो इंटू तीन और बी बराबर आपको दिया है सेट बिल्डर फॉर्म में x सच that x, समीकरण x वर्ग plus five x plus six बराबर जीरो का एक हल है। अब देखना भाई, इस समीकरण के हल निकालो भाई। अब हल क्या होंगे, यहाँ पर हम निकाल लेते हैं। हमारे पास समीकरण है x square five x plus six, x square ये टूट जाएगा three x plus two x में, और यहाँ पर सिक्स बराबर में जीरो है, यहाँ भी जीरो आ जाएगा। X कॉमन आएगा, x प्लस थ्री बचेगा, प्लस का टू कॉमन आएगा, x प्लस थ्री बचेगा बराबर में जीरो। यहाँ से x प्लस थ्री कॉमन आ जाएगा और यहाँ पर x प्लस टू बचेगा बराबर में जीरो। वही x बराबर माइनस थ्री आ जाएगा, x बराबर माइनस टू आ जाएगा जीरो बराबर रखने पर। तो v के जो हल हैं बच्चों वो क्या आ रहे हैं, माइनस का टू और माइनस का थ्री आ रहे हैं, जबकि समुच्चय A में केवल आपको प्लस टू और प्लस थ्री दिया है, इसलिए A is not equal to B। पहला वाला तो कैंसिल हो गया भाई, बराबर नहीं है। दूसरा आपसे बोल रहा है कि A x such that x follow शब्द का एक अक्षर है और v में आपको दिया है y such that y wolf का एक अक्षर है। अब यहाँ पे देखिएगा फॉलो, फॉलो का अगर आप समुच्चय बनाएंगे तो F आएगा भाई, O आएगा, L आएगा और W आएगा। कोई भी अक्षर रिपीट नहीं होता। जैसे यहाँ पर L दो बार आया, W दो बार आया, सॉरी O दो बार आया, तो इनको हम समुच्चय में एक ही बार लिखते हैं, दो बार नहीं लिखते हैं, ठीक। और अगर इसका आप समुच्चय बनाओगे तो इसमें W आ जाएगा, O आ जाएगा, L आ जाएगा, F आ जाएगा। भाई जो चार सदस्य यहाँ हैं वही चार यहाँ हैं, सिर्फ क्रम बदल गया। तो इसमें जो सेकंड वाला है बच्चों, A बराबर हो जाएगा B, सेकंड वाले में A बराबर B हो जाएगा लाडलो, ठीक है। Question number five complete. And सबसे लास्ट क्वेश्चन, सबसे आसान प्यारा दुलारा सा क्वेश्चन आपके सामने है। नीचे दिए हुए समुच्चयों में से समान समुच्चय को ज्ञात करना है। अब छह सात आठ समुच्चय आपको दिए गए हैं, अब कौन कौन से समान है वो देखो, देखना बेटा। ए में आपको दिया है two four eight twelve, B में है क्या, नहीं है। सी में है क्या, फोर एट है लेकिन टू नहीं है। सी भी बराबर नहीं है ए के, ए के बराबर में डी भी नहीं है, ई भी नहीं है, एफ जी एच कुछ भी बराबर नहीं है, तो ए के बराबर में तो कोई भी नहीं है भाई। अब बी के बराबर में देखना बेटा, सी नहीं है, डी भी नहीं है, क्योंकि देखना डी में आ रहा है वन टू थ्री फोर और यहाँ भी आ रहा है वन टू थ्री, बी और डी बराबर हो जाएगा बेटा, देख लीजिएगा। बी में आपको क्या दिया है वन टू थ्री फोर और डी में आपको क्या दिया है, थ्री दिया है, वन दिया है, फोर दिया है, टू, यानी जो डी में है वही बी में है, तो हम लिख सकते हैं बी बराबर डी।
बी बराबर डी, ठीक है। दूसरा और कौन सा बराबर है भाई, ई में देखो माइनस वन प्लस वन है और जी में भी क्या है माइनस वन प्लस वन, और कोई सा बराबर नहीं है। तो एक आप लिखेंगे कि भाई ई में जो है माइनस वन प्लस वन है, इसके बाद जी में भी वन माइनस वन है, तो ई समुच्चय जी समुच्चय के बराबर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट। और इसी के साथ आपकी प्रश्नावली 1.2 डन हो जाती है बच्चों। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये प्रश्नावली समझ में आ गई होगी। बहुत छोटे-छोटे अच्छे से क्वेश्चन थे, पूरी प्रश्नावली मैंने यहाँ पर कंप्लीट करवा दी है। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आपको पसंद आती है वीडियो तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिए अपने बाकी दोस्तों के साथ जो आपके साथ पढ़ाई करते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगली एक्सरसाइज के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, बाकी पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद।